अगर आपकी class 8 की GK book ये है kid wiz class 8, और आप अपने इस बुक का पेज नंबर 63, जिस चैप्टर का नाम है all at sea, ये वाला चैप्टर, अगर आप ये चैप्टर याद करना चाहते हैं और अगर आप इस चैप्टर के दसों क्वेश्चन को याद करना चाहते हैं, ओके, ये 10, तो आप एकदम सही वीडियो पर लैंड हुए, क्योंकि मेरी आपसे एक गारंटी है कि मैं आपको ये 10 क्वेश्चन इतना बढ़िया तरीके से याद करा दूंगा कि आप खुद भी नहीं भूल पाइएगा। ठीक है, आप भूल के दिखाइए, आप नहीं भूल पाइएगा, मेरी आपसे गारंटी है। आप मेरे साथ वीडियो बने रहिए, वीडियो के एंडिंग में हम दोनों बात करते हैं फिर से क्या हुआ। ठीक है, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, this sea separates Italy from Sardinia. Okay, तो हम क्वेश्चन का कीवर्ड जब देखेंगे तो sea separates Italy from Sardinia. Okay, तो इटली में सर्दियां हैं, इटली फ्रॉम सरदीन, तो मतलब ऐसा आप सोचिए इटली में सर्दियां हैं। ओके, तो विंटर में क्या होता है, रोड स्लिपरी हो जाते हो जाते, ठीक है। अब जब रोड स्लिपरी हो जाएंगे तो टायर्स के जो कार के जो टायर्स है वो तो किसी काम के नहीं रहे, क्योंकि वो स्लिप करते हैं। टायर्स, कार के टायर्स काम के नहीं करते हैं, काम नहीं करते हैं क्योंकि वो स्लिप करते हैं, क्योंकि इटली में सर्दियां हैं। ओके, तो जब कोई काम नहीं करता है तो हम उसे क्या बोलते हैं, हाथों में मेहंदी लगी हुई है क्या, बोलते ही है। जब कोई कुछ करता नहीं, बैठा रहता है कोना में, क्या बोलेंगे, हाथों में मेहंदी लगा हुआ है, कर लो यार। ओके, उसी तरह से यहाँ पे क्या होगा, सिमिलरली टायर में मेहंदी लगी हुई है क्या, क्योंकि टायर काम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि इटली में सर्दियां हैं, तो टायर में मेहंदी लगी हुई है क्या। ओके, तो मेहंदी को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, हीना कहते हैं। ओके, तो टायर में हीना लगा हुआ है क्या, ऐसा मतलब कह रहे हैं हम लोग। ओके, लगी हुई है, समझ रहे हो। तो बस हमारा इसी स्टोरी से इस क्वेश्चन का आंसर डराइव हो गया। हमारा आंसर क्या है, टायर हीनियन। टायर आ गया वहां से टायर, ठीक है, और हीना, हीना से आ गया हीनियन, ठीक है। I hope आपको ये याद रहेगा। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the sea of tranquillity is located here. Okay, बहुत ही ईजी है, आप पहले क्वेश्चन का कीवर्ड्स में फोकस कीजिए। Sea of tranquillity, okay, is located here. Okay, तो it is very similar to tranquilizer. Okay, and what is a tranquilizer? Tranquillity से ट्रैंक्विलाइजर आया। Tranquilizer is a drug that calms and soothes and reduces stress and tension. Okay, तो बेसिकली इसको खाने के बाद थोड़ा सा ईज फील होता है, ठीक है। बट ये कब होगा, जब स्ट्रेस या टेंशन है तब खाइए तो ईज फील होगा, ठीक है। नॉर्मल आदमी खा ले तो क्या होगा, उसका दिमाग घूमने लगेगा। तो after taking tranquilizer you feel like you are in the moon, घूमने लगेगा सर पूरा। नॉर्मल आदमी खा लेगा तो दिमाग घूम जाएगा, अच्छा घूमेगा लगेगा अरे भाई हम कहीं मून में तो नहीं पहुंच गए। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, मून।
ठीक है, आई होप आपको ये स्टोरी याद रहेगी। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। गाइस ये मेरा Instagram अकाउंट है आई Mayank Mridul, और अगर आपको इसी तरह से ट्रिक्स चाहिए किसी और सब्जेक्ट का, ओके, या किसी और चैप्टर का, तो आप डायरेक्टली मुझे यहाँ मैसेज करके बताइए, ठीक है। या अगर आपके कोई सजेशंस हो कैसे मैं इंप्रूव करूँ, और डायरेक्टली मुझे आप यहाँ पे मैसेज कीजिए। मैं थोड़ा Instagram में ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ, तो बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी कि मैं आपका मैसेज बहुत जल्दी देख लूँगा। जो भी आपके सजेशंस होंगे एंड जो भी आपके रिक्वेस्ट होंगे, I will try my best to get it done. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the ports of Baku and Astrakhan are located at this sea. तो हम पहले इस क्वेश्चन का कीवर्ड से फोकस करते हैं। Ports of Baku and Astrakhan, okay, तो डाकू is very similar to Baku, Baku डाकू सिमिलर है, ठीक है, ऐसे याद रखिएगा। डाकू क्या होता है? डाकू ना समुद्र का राजा होता है, सी किंग होता है, ठीक है। तो डाकू के पास तो अस्त्र तो होंगे ही, तो अस्त्रखान क्वेश्चन का पार्ट ऐसे यहाँ जुड़ेगा, ओके। डाकू के पास अस्त्र तो हो गई, तो डाकू is the sea, sea king, मतलब कैप्टन। एंड हमारा answer is very similar to captain. हमारा आंसर क्या है? कैप, कैस्पियन, ठीक है, कैप्टन से भैया कैप्स कैस्पियन। आई होप आपको ये याद रहेगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, this sea separates Turkey from Greece. Okay, तो पहले हम इस क्वेश्चन का कीवर्ड्स को ध्यान दीजिए। Sea separates Turkey from Greece. Okay, अब चलिए आपको मैं इसी सब चीज़ का यूज़ करके एक इमेजिनेशन आपको मैं दिमाग में डालने जा रहा हूँ अभी, बस आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा, मेरे साथ बने रहिएगा। ओके, तो आप इस डायग्राम को देखिए पहले, ठीक है, इसे क्या फीलिंग आ रहा है आपको? अंदर एक एग रखा हुआ है, एक केज है, ठीक है, केज में सामने ग्रिल लगा हुआ है, grill is very similar to Greece. Okay, तो बेसिकली यहाँ पे की होल है, तो इसमें लगेगा की, तो टर्की, ऐसे आप याद रखिए। ग्रिल से आपको याद आएगा इस केज का ग्रिल, और की होल था तो वहाँ पे की लगेगा तो टर्की याद आएगा। ग्रीस एंड टर्की हो गया। और उस केज के अंदर क्या रखा हुआ था? एक एग रखा हुआ है। एग मतलब क्या? एगिटेरियन हो सकता है, लोग जो एग खाता है तो लोग एगिटेरियन हो सकता है। एंड हमारा answer is very similar to eggetarian. हमारा आंसर क्या है? Aegean, A E G E A N. It is very similar to eggetarian, ठीक है। तो आपको उस केज के अंदर एक अंडा याद आएगा, अंडा से आपको एग याद आएगा, एग से एगिटेरियन याद आएगा, एगिटेरियन से एगियन याद आएगा, Aegean, A E G E A N. I hope आपको ये याद रहेगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, this is called Huang He by Chinese. जैसा आपको मैंने पहले बताया है, पर आपको फिर से बता रहा हूँ मैं, हमने एक क्वेश्चन पहले देखा था दूसरा फॉर्मेट में था, चलिए आपको फिर से मैं दिखाता हूँ। Sea is called Huang He, okay, in Chinese. Huang से वांग आएगा, वांग से वोंग आएगा। वोंग क्या है जानते ही आप, हमारे मार्वल कॉमिक्स के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है वोंग, ओके। एंड वोंग क्या करते हैं, येलो कलर का रिवर, सॉरी येलो कलर का रिंग पहनते हैं, और हमारा आंसर क्या आएगा, येलो रिंग से आएगा येलो रिवर।
वैंग से वैंग, वैंग से वोंग, वोंग से येलो रिंग, येलो रिंग से येलो रिवर। आई होप आपको ये याद रहेगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है this sea separates Europe and Asia. ठीक है, तो हम वो क्वेश्चन का कीवर्ड देख रहे हैं, बहुत ही सिंपल है, sea separates Europe and Asia. तो अब आप हम इमेजिन कीजिए, ठीक है, हम पहले भी ये इमेजिन किए थे, दैट इज पहले मतलब पिछला चैप्टर में, ठीक है, बट मैं फिर से आपको बता रहा हूँ। एयर एशिया का फ्लाइट उड़ रहा है, एक आदमी नीचे खड़ा हुआ है, वो रोप पकड़ के पकड़ लिया फ्लाइट को, ठीक है, क्या होगा, ये फ्लाइट इसको उड़ा के लेके चला जाएगा। तो पिछला चैप्टर में इसका आंसर क्या था, उड़ालस था ना, था ना। और इस चैप्टर में क्या है, जब उड़ा के लेके जा रहा है इसको तो ये क्या बोलेगा, अरे भाई मार डाला। तो अभी बताइए, एयर एशिया का फ्लाइट है, यूरोप से रोप आया, तो रोप से जब उड़ा के लेके जा रहा है फ्लाइट तो ये बोलेगा क्या, मार डाला। हमारा आंसर क्या है, मार डाला से ही बन रहा है, दैट इज मार मार अरा, एक ए जोड़ दीजिएगा और तो मार डाला का मार उठाइएगा, दो बार मार मार लिखिएगा और आखिरी में एक ए जोड़ दीजिएगा, ठीक है। ये थोड़ा ईजी है, आई होप आपको ये याद रहेगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है this sea is on the west coast of India. ठीक है, तो हम जब क्वेश्चन का कीवर्ड्स में फोकस करेंगे तो sea is on the west coast of India. आप इसको थोड़ा सा याद कर लीजिए, मैं क्यों कह रहा हूँ ना, क्योंकि हम लोग इंडिया में रहते हैं तो ये हमारे काम कहीं ना कहीं आ सकता है। आप एक बार इंडिया का मैप खोल लीजिए गूगल पे, आपको दिख जाएगा वेस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया में अरेबियन सी है। ये थोड़ा इजी है, थोड़ा ज़रूरी भी है हमारे लिए याद करना, इसलिए इसमें मैं आपको ट्रिक्स नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है this sea is a part of the Arctic Ocean to the north of Siberia and remains frozen over nine month year. Okay, नौ महीने तक तो ये फ्रीज रहता है रिवर। ओके, तो चलिए हम इस क्वेश्चन के कीवर्ड्स को देखते हैं। Sea is a part of Arctic Ocean the north of Siberia, ठीक है, remain frozen over nine months a year, ठीक है। अब आप अभी बताइए मुझे एक बात, जब ये फ्रोजन रहता है, since it remains frozen you can then easily drive a car over it, कर सकते हैं कि नहीं? जब कोई नदी जम गया उसके ऊपर गाड़ी चला सकते हैं, चला सकते हैं, चल जाएगी। तो हमारा जो आंसर है वो it is very similar to car. हमारा आंसर क्या है, कारा। तो आप ऐसे याद रखें, नौ महीने तक वो रिवर जम जाती है तो उसके ऊपर हम आराम से गाड़ी चला सकते हैं। हमारा जो आंसर है वो गाड़ी से बहुत ही सिमिलर है, डैट इज इंग्लिश में गाड़ी को कहते हैं कार कहते हैं, कार इज कारा। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कारा। आई होप आपको ये याद रहेगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है this sea has its common alternative name sea of Antilles. Okay, तो हम पहले इस क्वेश्चन कीवर्ड्स को देखते हैं। कॉमन अल्टरनेटिव नेम है सी ऑफ एंटीलीज का। आप ही बताइए एंटीलीज किस किस दो वर्ड से बन सकता है? एंट और लिलीज से बन सकता है, ठीक है। तो आपको क्या पता है, एंट कैरीज वेट, एंट बहुत ही भारी सामान उठा लेती है। भारी मतलब क्या, जो एंट का साइज है उससे भी बहुत ही बड़ा सामान एंट उठा लेती है, ठीक है, वो मैं कहना चाह रहा हूँ यहाँ पे। तो आपको पता है एंट कैरीज वेट, ठीक है। और आपको क्या पता है लिलीज, लिलीज बेसिकली एक पौधा है, वो कहाँ ग्रो करेगा, तो वही मैं कहना चाह रहा हूँ, लिलीज ग्रोज अराउंड बीन, मतलब आसपास और भी बीन्स है जिससे पौधे उगे होंगे, ठीक है। अब ऐसा तक कि ant carries weight, lilies grows around bean, okay, ठीक है। और हमारा आंसर बन गया इसी दो वर्ड से, दैट इज कैरी बीन।
एंड कैरीज वेट, तो कैरीज आया, ठीक है, और बीन आ गया यहाँ से। आई होप आपको ये याद रहेगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है this sea is located between Jordan and Israel. Okay, तो हम पहले इस क्वेश्चन का कीवर्ड से फोकस करते हैं। Sea is located between Jordan and Israel. Okay, Jordan से आया डॉन, डी एन है, डॉन निकाल लिया आपने, डॉन मतलब डेड, डॉन से पंगा लीजिएगा डेड हो जाइएगा, सीधा तो बात यही है। तो sea is located between Jordan and Israel, Jordan से डॉन आया, डॉन मतलब डॉन से पंगा मतलब डेड। हमारे क्वेश्चन का आंसर क्या है? डेड सी। आई होप आपको ये याद रहेगा। तो हमने इस चैप्टर का खेल समाप्त कर दिया और मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरा खेल समाप्त मत कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और पसंद आई हो और आपको लग रहा हो कि इससे आपके मार्क्स बनेंगे एग्जाम में तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में पहला लिंक ना मैं इस पूरे GK बुक का प्लेलिस्ट का डाल दे रहा हूँ, जिससे आपको बहुत ईजी होगा नेविगेट करने में, ठीक है। और अगर आपको वीडियो सही में अच्छी लगी है ना, वीडियो को लाइक करके जरूर जाइएगा, और कुछ अच्छा हो लगा हो, कुछ आपको लगे कुछ सजेशन है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इससे मुझे और मोटिवेशन मिलता है इसी तरह से आपके लिए और कंटेंट, कंटेंट बनाते रहने का, ठीक है। चलिए तो अपना ध्यान रखिए, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।